सभी सनातन धर्मियों को जैश्री किष्णा जैश्री राम जैश्री व्षिर आप देख रहे हैं लोग का प्रियर चैनल समाचार 99 और मैं अपर्णावाश्पी और प्रस्तो थे हमारी विशेश पेशकर्ष प्रसिद्य ख्याति प्राप्त आध्यात में गुरु कथा वाचर श पूज्य महा मंडलेश्वर स्वामी प्रग्यानंद जी महराज और फिल्म जगत की युवा होनहार अभिनेता सुशान सिंग राजपूर के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है महराज श्री ने अपने शोक संदेश में कहा कि पूजय महा मंदलेश्वल स्वामी प्रग्यानन्द महराज के निधन से समाज को अपूर्निय च्छती हुई है श्रधे खगुलकृष्ण जी महराज ने कहा कि स्वामी प्रग्यानंद महराज ने अंतराश्रिय प्रग्या मिशन और अंतराश्रिय प्रग्या योग फाउंडेशन की स्थापना की स्वामी के सम्रदिस आध्यात्मिक और समाजिक योगदान के लिए उन्हें सदैप याद कि जाएगा महाराश्री ने ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांती की प्रात्ना करते हुए पूज्य महामडलेश्वर स्वामी प्रग्यानन्द जी महाराश के अनुयाईयों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है गौर तलब है कि अंतराश्रिय प्रग्या मिशन के संस्थ महामंदलेश्वर स्वामी प्रग्यानंद महराज शनिवार की शाम दिल्दी इस्थ आश्रूं में ब्रहम लीन हो गए आवान अखाडे के महमंदलेश्वर और दिल्ली संत महामंदल में 15 साल वो अध्यक्ष रहे स्वामी प्रग्यानंद के शिश्या सादवी विभानन ने बताया कि स्वामी जी ने शनिवार को दैनिक चर्या के साथ ही सुबह नाश्ता और दोपहर में भोजन किया और विश्राम में चले गए दुपहर में विश्राम में जाने के पहले उनकी मोबाइल पर बात हुई थी जिसमनों ने बताया कि भोजन करने की इक्षा नहीं हो रही है इसलिए शाम को सूप लोंगा शाम को सेवक जब उनके कमरे में गया तो उन्होंने कोई हरकत नहीं की बताया जा रहा है कि सोते समय उन्हें हिद्यागात होने से हमको सदा के लिए वो छोड़ गए आईए शवन करते हैं आध्यात्मी गुरु कथा वाचक श्रदेख अगुल कृष्ण जी महराज के श्री मुक से शोक संदेश धन्यवाद जैश्री किष्णा जैश्विराम जैश्वश्व आश्या है कि आप सभी कुशल हैं और आज बैश्विक महमारी कोराना के भीश और संकट में आप और हम सभी जैट करके मुकावला करने में लगे हुए हैं चोकि दुर्वागे का विश्य है कि भारत अनलोक में होने के वाव कोरोना मरीजों की संख्या दिन पर तिजन लगातार बढ़ रही है कि इंद्र सरकार के साथ साथ राजश शरकारें भी अपने अपने मेशन में लगी हुई हैं लेकिन इस बीच में कई ख़वर ऐसी आई है कि उनसे बढ़ा द्रवित हुआ है हमारे मद्द से दो ऐसे अनमोल व्यक्तित्व हमें छोड़कर चले गए जिनकी हमें अभी आज की तारीक में बहुत महते आवश्यक्ता थी एक अध्यात्म जगत से और एक फिल्म जगत से अध्यात्म जगत के महारती प्रज्या फांडेशन के महामडले सर श्रद्धे प्रज्यानजी महाराज ब्रहमलीन हो गए और दिल्ली इस्तित्व अपने आश्र में उन्होंने अंतिम सासे लिए उनके निजी सायक ने बताया कि अच्छा बला रात में शेन करने की बाद घड़ते आगात हो गया एक तरफ ये कहते हैं कि ऐसी जो निधन होते हैं वह बहुती तेजश्वी और अलोक एक व्यक्तित्त होती हैं लेकिन ऐसे देश के मूर्धन्य मनिश्वी संद का जानना हमारे लिए बहुत दुखत की बात है और इस बीच में उधर फिल्म जगत से एक युवास्ताक्षर जो कि बिहार से पटना से मुंबई आकर एक नई पहचान मनाई और मात्र 34 वर्ष की अवस्था में सो तां ऐसा एक अवनेता जग चला गया जो कि आज हमें बहुत अच्छे ची यादगार फिल्म देखे गया और वो थे सुशान्त शिंग राजबूत जन्होंने एक नहीं दो नहीं दरजनों फिल्म में एक जीवन तवने करके दी और बहुत बड़े अपनी भूम का एदा करते हुए एक फिल्म जगत को नया सौपान दिया लेकिन कई महीनों से डेप्रेशन की भीमारी से जूज रहे उन्होंने आथ नत्या करके अपने जीवन को पूरा किया बड़े दुक्की बात है कि ऐसे कलाकार का हमारे वीच से छोड़ कर चले जानना जिसकी भरपाई अब कभी नहीं हो पाईगी यो तो हम अब बिशिलेशन करते रहेंगे क्या कारण था क्यों ऐसा किया लेकिन जो चला गया वो तो आएगा नहीं ऐसे ही अध्यात्म जगत के हमारे ब्रहमलीन संथ रग्यनंजी महाराज उनका भी निधन हम सभी को बहुते द्रवित करने वल्ला है और आज हम ऐसे संत महात्माओं के जाने से हमें हमारी अध्यात्म की जो गगरी है वो ऐसे लगता है कि खाली हो गई क्योंकि कहते हैं कि विश्व गुरू केलाने वाले भारत में इन संतों के इन महात्माओं के इन आध्यात्म बेत्ताओं के बज़े से ही हमारा भारत देश एक अलग पहचान लेके चला है तो ऐसे मनीशी शद्द के लिए हम सरधांजली अरपित करते हैं शरदा समन अरपित करते हैं इश्वर शिरी चणों में अपना इस्थान दें और उधर फिल्म जगत से युवा अवनेता सुशांत सींग राजबूत के शोक संतर्प्त परवार को ये दुख सहन करने की इश्वर शक्ति प्रदान करें उनकी यादें उनके किये गुए गवने उनकी यादों को जीवन करते रहेंगे रुपेले परदे पर उनकी की कोई भूमका हमें उनका याद कराती रहेगी हम उनको श्रदा सुमन अर्पित करते हैं शोका कुल परवार को ये दुख करने की शेहन करने की शक्ति प्रदान हो इनी शब्दों के साथ अपनी बारी को विश्राम देते हुए उन्हें दोनों मानस्तियों को शद्दा को बनात्यत करता हूँ ओम शान्दे